Welcome to shorthand vidyalaya. दोस्तों, ये डिक्टेशन 140 शब्द प्रति मिनट की रहेगी, आपके Reporter एग्जाम के लिए है, जो APS का अभी फॉर्म आप लोग फिल कर रहे हैं। जितने लोग नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग कीजिए, और डिक्टेशन तो हम आपको प्रोवाइड कर ही रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। रेडी स्टार्ट। अध्यक्ष जी, स्वतंत्रता के बाद भारतीय व्यवसाय कैसे बढ़ा है? मैं सोचती हूँ कि ऐसा बहुत कुछ उस सहायता के कारण हुआ है जो भारतीय व्यवसाय को हमने दी है। आज आप कंट्रोल का विरोध कर रहे हैं, लेकिन आपने उनसे अधिकतम लाभ प्राप्त किया है क्योंकि आपको एकाधिकार प्राप्त रहा है। यही कारण है कि आज हम कष्ट झेल रहे हैं। क्या आप नहीं समझते कि किस कारण लोग आपके विरुद्ध हो गए हैं? कारण यह है कि वे सोचते हैं कि हमने आपकी सहायता ऐसे ढंग से की है जिससे बहुसंख्यक लोगों के हितों को हानि पहुंची है। आपने आर्थिक उन्नति की चर्चा की है। जिस देश में भारत जैसी गरीबी पाई जाए, वहाँ क्या आप सामाजिक न्याय के बिना आर्थिक उन्नति की बात सोच भी सकते हैं? क्या ऐसी परिस्थितियों में आर्थिक विकास टिका रह सकता है? ये प्रश्न है जिन्हें आपको अपने दिल से पूछना है। मैं गुजरात को दी गई सहायता के ब्यौरे में नहीं जाऊंगी। दो या तीन दिन में मैं इन दोनों एसोसिएशनों को ब्यौरा भेजने को तैयार हूं और वे आपको दे देंगे। लेकिन अगर आप ऐसे आरोप लगाना चाहते हैं जैसे केंद्र गुजरात के साथ भेदभाव बरत रहा है, तो मुझे आशंका है कि वे आंकड़े आपकी सहायता बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर आप बिना किसी भी आधार के आरोप लगाते हैं तो आपकी बात कोई भी गंभीरता से नहीं ले सकता। कुछ हद तक केंद्र सभी राज्यों के प्रति भेदभाव रखता प्रतीत होगा। अगर आप उत्तर प्रदेश सरकार के साथ मिल बैठकर विचार करें तो वे अगर हज़ार नहीं तो एक सौ ऐसे मामले आपको ज़रूर दिखाएंगे जिनमें हमने गुजरात की अपेक्षा उत्तर प्रदेश के प्रति ज़्यादा भेदभाव दिखाया है। हम कंट्रोल के लिए कंट्रोल नहीं चाहते। कंट्रोल तभी आएगा जब हम महसूस करें कि किसी चीज़ को अनुचित काम में लाया जा रहा है जिससे जनता को नुकसान पहुंच रहा है। कम्युनिस्ट या जनसंघ अथवा स्वतंत्र पार्टी की तरह मेरा यह विश्वास नहीं है कि कुछ लोग जनता की श्रेणी में हैं और कुछ अन्य नहीं। स्वतंत्र पार्टी सोचती है कि सिर्फ व्यवसायी वर्ग के लोग ही जनता हैं, अन्य वर्गों के लोग नहीं। कम्युनिस्ट पार्टी का विचार इससे ठीक उल्टा है, अर्थात यह कि केवल गरीब लोग ही जनता है, शेष वर्ग के लोग नहीं। मैं समझती हूँ कि ये सभी लोग भारत की जनता हैं और अगर हमें शांतिपूर्ण प्रगति करनी है तो हमको इन सभी लोगों के हितों की ओर नज़र रखनी होगी। लेकिन जिन लोगों ने औरों की अपेक्षा बेहतर सुख साधन पाए हैं उन्हें अब त्याग करना होगा।
हम और कई देशों की तरह उनसे यह नहीं कह रहे हैं कि वे अपना सब कुछ छोड़ दें। हम आपसे केवल अपना थोड़ा सा मुनाफा छोड़ने को कह रहे हैं और वे सब नहीं ले रहे हैं जिसके आप स्वामी हैं। अध्यक्ष जी, आपने पक्षपात का वर्णन किया है। अब सिर्फ गुजरात का मन रखने के लिए मैंने संस्थापित नीति के विरुद्ध जाकर बॉयलरों के आयात की बात मान ली, क्योंकि आपकी सरकार ने कहा कि अगर उन्हें बॉयलर मिल जाए तो उनका काम तेज़ी से आगे बढ़ सकता है। वह कैबिनेट की इच्छा के विरुद्ध किया गया। यह मेरी भी अंतरात्मा के निर्णय के विरुद्ध था, लेकिन गुजरात ने कहा आप हमारी चीज़ों को रोक रही हैं, इसलिए मैंने कहा तो ठीक है, उनको कर लिया जाए, हालांकि उससे हमें कुछ अर्थों में हानि हो सकती है। फिर क्या हुआ? हुआ यह कि उन्होंने आयातित बॉयलरों का प्रयोग नहीं किया। अगर हमने स्वयं अपने यहाँ उन्हें बनाने का फैसला किया होता तो वे उपयुक्त समय पर तैयार हो सकते थे। मुझे दुख के साथ यह कहना पड़ रहा है कि आपने जो प्रमाण मुझे दिए हैं उनमें से एक भी न तो हमारे देश के बारे में और न उद्योगों की स्थिति के बारे में सही और यथार्थ जानकारी पर आधारित है। मैं मानती हूँ कि सार्वजनिक क्षेत्र में कार्यकुशलता की वास्तविक रूप में आवश्यकता है। यह भी ज़रूरी है कि केंद्र निर्णय ले ले कि प्रक्रिया में और तेज़ी लाई जाए। लेकिन मैं आपसे यह अवश्य कहना चाहूँगी कि आपने तथ्यों को जिस तरह तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत करना चाहा है और जिस तरह आप लगातार केंद्र सरकार से टकराव का रास्ता चुन रहे हैं, उससे न तो संबंध ही अच्छे बनेंगे, न निर्णय शीघ्र लिए जा सकेंगे। आपने कहा है कि नारेबाजी से कोई काम नहीं बनता। क्या मैं पूछूं कि सबसे ज़्यादा नारों का प्रयोग कौन करता है? व्यवसायी वर्ग ही ऐसा करता है। उसके विज्ञापन भी ऐसा करते हैं। एक ऐसे देश में जहां ग्रहणशीलता की प्रवृत्ति नहीं होनी चाहिए, विज्ञापन एक ग्रहणशील समाज का निर्माण करने की कोशिश करते हैं, ज़रूरत बढ़ाते हैं और ऐसी चीज़ों के लिए मांग पैदा करते हैं जिनके बिना भी हमारा काम भली भांति चल सकता है। यह सब इसलिए किया जा रहा है कि ऐसा अन्य देशों में होता है, इससे हमारे यहाँ लोग ज़्यादा लाभ कमाना चाहते हैं। इसलिए यह कहना व्यावसायिक नहीं है कि व्यवसाय अगर आज ज़्यादा लाभ कमा रहा है तो यह चीज़ों को देखने का व्यवहारिक तरीका मात्र है और वह एकमात्र तरीका यह है कि भारत के नवनिर्माण में कैसे अधिकाधिक लोगों का सहयोग लिया जाए और लोग ऐसा तभी करेंगे जब उन्हें यह एहसास हो कि उनके साथ न्याय और औचित्यपूर्ण व्यवहार किया जा रहा है। अध्यक्ष जी, अगर मैंने कुछ कठोर शब्द कहे हैं।
तो मुझे खेद है, क्योंकि मेरी नीयत ऐसा करने की नहीं थी। यद्यपि मैं यह ज़रूर कहूँगी कि आपके दोनों भाषण बहुत भड़काने वाले थे। महोदय, हमारे राष्ट्रपति ने इस सम्मेलन को भेजे गए अपने संदेश में कहा है कि उन्हें इसके आयोजन पर बड़ी प्रसन्नता है। मैं उस संदेश का अंतिम पैराग्राफ पढ़ रही हूँ। राष्ट्रपति ने कहा है, हम आज अपने समाज को नया रूप देने के काम में लगे हैं। सरकार को आर्थिक विकास के क्षेत्र में प्रमुख योगदान देना होगा। अपेक्षाकृत उसे कमज़ोर वर्ग के लोगों की रक्षा करने तथा सामाजिक न्याय से संयुक्त आर्थिक प्रगति के लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में राष्ट्र को आगे बढ़ाने के लिए सामंजस्य रखकर काम करना होगा। हम जो कुछ भी करें वह संविधान के निर्देशक सिद्धांतों के दायरे में किया जाना चाहिए। संविधान में यह निर्दिष्ट है कि समाज के साधनों का स्वामित्व और नियंत्रण ऐसे ढंग से होना चाहिए जिससे सभी का हित हो और आर्थिक प्रणाली ऐसे ढंग से काम ना करे कि धन और उत्पादन के साधनों का केंद्रीकरण होने लगे, जिससे सामान्य हितों को हानि पहुँचे। सबसे पहले मैं यह कहना चाहूँगी कि इस प्रयास के लिए मैं अपना आशीर्वाद देती हूँ। मुझे प्रसन्नता है कि यह कदम उठाया गया है। यह एक महत्वपूर्ण कदम है और ऐसे सम्मेलन बार बार होने चाहिए। सार्वजनिक क्षेत्र से संबद्ध विभिन्न श्रेणी के लोगों के लिए महत्वपूर्ण है कि वे मिल बैठकर विचार करें और स्पष्ट समझें, समझाएँ कि हमारा इस घोषणा से क्या अभिप्राय है कि हम समाजवाद चाहते हैं तथा इसे लाने के लिए अपने ठोस सुझाव दें। कुछ सुझाव आए भी हैं। आप जैसे जैसे किसी समस्या पर गहराई से विचार करते हैं वैसे वैसे आप प्रगति करते जाते हैं और अन्य अनेक सुझाव सामने आते जाते हैं। मैं समझती हूँ कि यह सत्य है कि हमने सार्वजनिक क्षेत्र का निर्माण बहुत अच्छे इरादे से आरंभ किया था और सार्वजनिक क्षेत्र ने काफ़ी कुछ उपलब्ध भी किया है। फिर भी हमने कुल मिलाकर उसका निर्माण पुराने तात्कालीन निजी क्षेत्र के नमूने पर किया था। इसके कारण उसके विकास में बाधा पड़ी है, नए विचारों का मार्ग अवरुद्ध हुआ है, नए अन्वेषणों की भावना विकसित नहीं हो पाई है और लगातार परिवर्तन व प्रगति की प्रेरणा काम नहीं कर सकती है, जिसके बिना इस बदलते विश्व के साथ कदम मिलाकर चल सकना संभव नहीं है। अभी अभी कहा गया है कि अनेक महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाने हैं। यह एकदम सही है, लेकिन प्रत्येक निर्णय के पीछे मुट्ठी भर लोगों के प्रति नहीं, बल्कि इतनी व्यापक जनता की भलाई के लिए प्रतिबद्धता होनी चाहिए कि उस निर्णय को प्रभावशाली रूप में कार्यान्वित किया जा सके। उसे सही ढंग के साधनों और संगठनों का भी सहारा मिलना चाहिए। हमारे यहाँ उन सब का अभाव है, फिर भी यहाँ भावात्मक प्रतिबद्धता बहुत पाई जाती है, लेकिन वह शायद ऐसी नहीं है जो समान उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए सक्षम है। उसके लिए इच्छा और भावना तो पाई जाती है और मैं समझती हूँ कि हमें कोशिश करके सही ढंग की प्रतिबद्धता अपनानी चाहिए। सभापति महोदय, हिंदुस्तान स्टील और अन्य सार्वजनिक उद्यमों के बारे में सुनकर दुख हुआ। उन्हें कितनी बदनामी और आलोचना सुननी सहनी पड़ती है। हम जानते हैं कि हमारे देश में केवल वे ही आलोचना के शिकार नहीं होते, बल्कि मैं समझती हूँ कि मुझे भी उसी प्रकार से आलोचना का लक्ष्य बनाया जाता है। और इसी तरह प्रतिबद्धता शब्द को भी वह एक ऐसा शब्द बन गया है जिससे बहुत से भयावह अर्थ और अभिप्राय दिए गए हैं, लेकिन वह एक बहुत सीधा साधा शब्द है और जब हमने उसका इस्तेमाल जनता के संदर्भ में किया है, केवल आम जनता के लिए ही नहीं बल्कि उन लोगों के भी संदर्भ में जो प्रशासन में हैं, तो हमारा कभी भी यह आशय नहीं रहा है कि हम किसी भी तरह का वैचारिक नियंत्रण चाहते हैं या चाहते हैं कि किसी मार्ग पर आंखें बंद करके चला जाए। अगर हम वैसी प्रणाली लाना चाहते तो हमने अपने लिए संसदीय लोकतंत्र को ना चुना होता। हमने स्वतंत्र और स्पष्ट आलोचना का वह मार्ग ना चुना होता जिस पर कोई भी हमारी ओर से बिना किसी बाधा के चल सकता है। मैं समझती हूँ कि आलोचना किसी भी चीज़ के सुचारू संचालन के लिए आवश्यक है। हाँ, यह सच है कि सार्वजनिक क्षेत्र की अधिकांश आलोचना सही तथ्यों पर आधारित नहीं है और वह हमेशा ही निष्पक्ष आलोचना नहीं रही है। हम यह न समझें कि जो लोग ये सब लांछन लगाते हैं वे नहीं जानते कि वास्तविकता क्या है। वे निश्चय ही जानते हैं, उन्हें मालूम है कि सच्चाई क्या है और फिर भी जब उन्हें सही स्थिति की जानकारी दी जाती है तब भी वे जानबूझकर लांछन लगाते रहते हैं। इसलिए हमें इस पूरी समस्या को सही परिप्रेक्ष्य में रख कर देखना होगा। सार्वजनिक क्षेत्र की आलोचना क्यों की जाती है? हमारे द्वारा प्रयुक्त कुछ शब्दों की आलोचना क्यों की जाती है? इसलिए नहीं कि कोई चीज़ अपने आप में गलत है, बल्कि इसलिए कि वह किसी ऐसे उद्देश्य की प्राप्ति का प्रतीक है जो बहुत ही विशाल है। इसलिए आलोचना कोई विशेष व्यक्ति या वस्तु की न होकर कहीं बड़े इरादे से होती है, लेकिन सार्वजनिक रूप से कोई भी उस बड़े इरादे को सामने नहीं रखना चाहता।
कोई भी खुलकर यह नहीं कह सकता कि हम असमानता को दूर करने के विरुद्ध हैं। कोई भी यह साफ साफ नहीं कह सकता कि समाजवाद का जो व्यापक अभिप्राय है हम उसके विरुद्ध हैं। इसलिए आलोचकों को कोई और निशाना ढूंढना होता है। उन्हें ऐसे तरीकों की खोज करनी होती है जिससे वे जनता का ध्यान बड़े बड़े उद्देश्यों से हटा सकें। इसलिए जहां यह बहुत ज़रूरी है कि हम श्रमिकों तथा अन्य लोगों के लिए इस प्रकार के शैक्षिक मंचों का आयोजन करें, वही हमें उस शिक्षा को कहीं ज़्यादा व्यापक परिप्रेक्ष्य में देखना होगा। इस विशिष्ट समस्याओं के बारे में जानकारी अवश्य दी जाए और देश की भलाई के परिप्रेक्ष्य में देनी होगी। स्टॉप।